अगर आप वेजिटेरियन हो या फिर वेजिटेरियन डाइट फॉलो कर रहे हो तो आपने ये ऑब्जर्व किया रहेगा कि आपको डेली प्रोटीन रिक्वायरमेंट हमारे बॉडी की कंप्लीट करने के लिए बहुत दिक्कत हो जाती है और उससे आपका मसल गेनिंग का जो प्रोसेस है वो भी अफेक्ट करता है। सो, आज हम ऐसे कुछ फूड्स के बारे में बात करेंगे या फिर ऐसे कुछ प्रोटीन सोर्सेस के बारे में बात करेंगे जिसकी हेल्प से जो लोग वेज डाइट फॉलो कर रहे हैं या फिर जो लोग वेजिटेरियन हैं उनको अपनी डेली प्रोटीन रिक्वायरमेंट कंप्लीट करने के लिए हेल्प मिलेगी। ये जो सोर्सेस मैं बताऊंगा ये दोनों प्रकार के सोर्सेस है, फर्स्ट क्लास प्रोटीन के भी सोर्सेस है एंड कुछ सेकंड क्लास प्रोटीन के भी सोर्सेस है। सो गाइज, मेरा नाम है प्रमोद और आप देख रहे हो Essa fitness academy. पहले हम बात करेंगे फर्स्ट क्लास प्रोटीन के बारे में या फिर कंप्लीट प्रोटीन के बारे में, क्योंकि आपको पता है कि कंप्लीट प्रोटीन ही, फर्स्ट क्लास प्रोटीन ही हमारे मसल की 100% रिकवरी करता है। और जिनको ये नहीं पता वो लोग मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। मैंने 4 से 5 वीडियो सिर्फ प्रोटीन ये टॉपिक पे ही बनाए हैं, कंप्लीट डिटेल्स में उसमें बात किया है, तो जाके उसको समझिए और आप देखिए। सो हम स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्लास प्रोटीन से। सो पहला सोर्स है मिल्क, दूध। दूध आप अपने डाइट में यूज कर सकते हो। 250 ml में आपको 8 ग्राम प्रोटीन मिल जाएगा मिल्क से। ओके, सो मिल्क बहुत इजीली अवेलेबल होता है हमारे सबके घर में, सो इसका यूज़ आप कर सकते हो। मिल्क को अगर आपको यूज़ करना है तो आप ब्रेकफास्ट में, प्री वर्कआउट, इवनिंग स्नैक्स, ये टाइमिंग पे यूज़ कर सकते हो। दूसरा सोर्स है प्रोटीन का, फर्स्ट क्लास प्रोटीन का, पनीर, जो दूध से ही बनता है। पनीर एक बहुत अच्छा सोर्स है, स्लो एब्जॉर्ब प्रोटीन है पनीर में जो होता है। सो पनीर में हमें बहुत अच्छा खासा प्रोटीन भी मिलता है। 100 ग्राम में 16 टू 18 ग्राम तक हमें प्रोटीन मिल जाता है। पनीर को आप यूज़ कर सकते हो प्री वर्कआउट, लंच, डिनर, ये टाइम पे पनीर का यूज़ करना बहुत बेस्ट हो सकता है, क्योंकि पनीर स्लो एब्जॉर्ब होता है। सो धीरे धीरे हमारे बॉडी में अमीनो एसिड्स ये रिलीज़ करते रहता है। ओके, थर्ड सोर्स है प्रोटीन का कर्ड या फिर दही। ये भी इजीली अवेलेबल होता है हमारे घर में, आप खुद भी बना सकते हो घर पे। दही बहुत इम्पॉर्टेंट है हमारे डाइट में, क्योंकि दही से प्रोटीन मिलने के साथ साथ दही हमारा फूड को डाइजेशन करने के लिए भी हेल्प करता है।
दही में आपको 250 ग्राम में 250 ग्राम में 8 ग्राम तक प्रोटीन मिल जाएगा। ये भी फर्स्ट क्लास प्रोटीन का सोर्स है। इसको आप लंच में, डिनर में आप यूज़ कर सकते हो। सो, अगर आप ये तीनों source milk, paneer and curd, ये तीनों सोर्स अगर आप यूज़ कर रहे हो अपने डाइट में तो ये स्किम मिल्क या फिर स्किम मिल्क से बना हुआ चाहिए, क्योंकि स्किम मिल्क में फैट को हटाया जाता है और स्किम मिल्क आप कंज्यूम अगर कर रहे हो या फिर स्किम मिल्क से बना हुआ कर्ड और पनीर आप खा रहे हो तो आपकी बॉडी में अनवांटेड फैट नहीं जाएगा। सो, यहाँ पे ये एक बेनिफिट है स्किम मिल्क का। उसके बाद फोर्थ सोर्स जो है वो है सोयाबीन। सोयाबीन एक प्लांट प्रोटीन है और सिर्फ एक ही ऐसा प्लांट प्रोटीन है जो फर्स्ट क्लास प्रोटीन में आता है। इसमें सारे के सारे अमीनो एसिड्स पाए गए हैं। सो सोयाबीन को भी आप अपने डाइट में यूज़ कर सकते हो। बहुत अच्छा खासा प्रोटीन इसमें अवेलेबल होता है। 100 ग्राम अगर आप कंज्यूम कर रहे हो सोयाबीन तो उसमें आपको 40 टू 43 ग्राम के बीच में प्रोटीन मिल जाएगा और इससे आपको प्रोटीन की डेली रिक्वायरमेंट खुद की कंप्लीट करने में हेल्प मिल जाएगी। यहाँ पे सोयाबीन का या एक डिसएडवांटेज भी है कि सोयाबीन अगर मेल्स खाते हैं, पुरुष लोग अगर खाते हैं तो उन ज़्यादा कंज्यूम करने से उनके बॉडी में ईस्ट्रोजन की मात्रा बढ़ जाएगी। इसके लिए मेल्स को सोयाबीन ज़्यादा कंज्यूम नहीं करना चाहिए। दिन में सिर्फ एक मील तक वो कंज्यूम कर सकते हैं, उससे ज़्यादा सोयाबीन को कंज्यूम नहीं कर सकते। फीमेल्स की अगर बात करेंगे तो फीमेल्स सोयाबीन को कितना भी यूज़ कर सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। सो फीमेल्स को सोयाबीन से कोई नुकसान नहीं है। सोयाबीन को अगर आपको कंज्यूम करना है तो लंच में, डिनर में आप यूज़ कर सकते हो। इवनिंग स्नैक्स में अगर यूज़ करना है तो यूज़ कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट सोर्स है फर्स्ट क्लास प्रोटीन का, वो है वे प्रोटीन। ये एक सप्लीमेंट के फॉर्म में मिल जाएगा आपको। मिल्क से बना हुआ होता है, अच्छा खासा प्रोटीन इसमें अवेलेबल है, फर्स्ट क्लास प्रोटीन है और फास्ट एब्जॉर्ब प्रोटीन है। सो वे प्रोटीन को आप first meal of the day, दिन का आपका फर्स्ट मील जो होता है वहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो एंड पोस्ट वर्कआउट आप इसको यूज़ कर सकते हो। फास्ट एब्जॉर्ब प्रोटीन होने की वजह से इसका डाइजेशन फास्ट होता है और ये बहुत फास्ट हमारे बॉडी में अमीनो एसिड्स को रिलीज़ करता है। तो जहाँ पे कैटाबॉलिक स्टेट में आपकी बॉडी होती है वहाँ पे वे प्रोटीन का आप यूज़ कर सकते हो विथ वाटर। ओके, अब वे प्रोटीन में कितना प्रोटीन होता है ये डिपेंड करता है हर एक ब्रांड्स पे, हर एक ब्रांड की सर्विंग साइज़ कितनी है। हर एक कंपनी की अलग अलग सर्विंग साइज़ होती है, किसी की 30 ग्राम की सर्विंग साइज़ होती है, किसी की 25 ग्राम की सर्विंग साइज़ होती है, किसी की 40 ग्राम की भी सर्विंग साइज़ होती है। सो अलग अलग सर्विंग साइज से आपको अलग अलग प्रोटीन मिल जाएगा। कभी 20 ग्राम मिलेगा, कभी 30 ग्राम मिलेगा, कभी 27 ग्राम मिलेगा। और इसको आपको आ, समझना है कि कितना ग्राम प्रोटीन मिलता है पर सर्विंग, तो जब आप सप्लीमेंट का वे प्रोटीन का बॉक्स या फिर पैकेट खरीदते हो तो उसके पीछे कंप्लीट चार्ट दिया हुआ रहता है। उसमें आपको बताया गया होता है कि सर्विंग साइज़ कितनी है, पर सर्विंग आपको कितना प्रोटीन मिल रहा है, कितना कार्बोहाइड्रेट्स मिल रहे हैं, कितने फैट्स मिल रहे हैं, तो उसको देख के आप उसको आराम से खरीद सकते हो, राइट। इसके बाद सिक्स जो सोर्स है प्रोटीन का वो है केसिन। ओके, ये भी एक सप्लीमेंट फॉर्म में आता है, दूध से ही बना हुआ है, वेरी स्लो एब्जॉर्ब प्रोटीन इसमें होता है केसिन में। इसको डाइजेस्ट होने के लिए लगभग पाँच से छः घंटे लगते हैं, तो इसको इस टाइम पे खाना चाहिए जहाँ पे आपको पॉसिबल नहीं है कि लंबे समय तक मील लेना। फॉर एग्जांपल डिनर के बाद जब आप सो जाते हो, आठ घंटे तक आप सोते हो, कम से कम आठ घंटे सोते हैं, तो वहाँ पे आपके रात में पाँच से छः घंटा आपका बॉडी कैटाबॉलिक स्टेट में रहता है, मसल यूज़ होता है एनर्जी के लिए, तो वहाँ पे जो मसल लॉस हो रहा है उसको अगर आपको रोकना है तो केसिन ये एक बहुत अच्छा प्रोटीन का सोर्स है जिसको आप कंज्यूम कर सकते हो बेड टाइम पे, या फिर इसको प्री वर्कआउट भी लिया जाता है। ये बहुत धीरे धीरे वेरी स्लो अमीनो एसिड्स को रिलीज करता है। ओके, अब इसमें भी कितना प्रोटीन मिलेगा आपको ये हर एक ब्रांड के ऊपर डिपेंड करता है। अलग अलग सर्विंग साइज होती है और उसमें अलग अलग क्वांटिटी में आपको प्रोटीन मिलेगा। बट इसको भी आपको अगर जानना है तो जब आप पैकेट खरीदोगे या फिर डब्बा खरीदोगे तो उसके पीछे कंप्लीट डिटेल्स दिए हुए रहते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप उसको परचेस कर सकते हो। ओके, तो यहाँ तक हमने बात किया कंप्लीट प्रोटीन के बारे में या फिर फर्स्ट क्लास प्रोटीन के बारे में। ये फर्स्ट क्लास प्रोटीन इसके लिए क्योंकि इनमें सारे के सारे अमीनो एसिड्स अवेलेबल है। तो आपको ट्राई करना है कि ये जो पहले छः प्रोटीन सोर्सेस है उसको मैक्सिमम क्वांटिटी में आपके रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आपके डाइट में इसको यूज करना है। इसके बाद हम बात करेंगे सेकेंड क्लास प्रोटीन के बारे में, इनकम्प्लीट प्रोटीन। ये इनकम्प्लीट है क्योंकि इसमें सारे के सारे अमीनो एसिड्स अवेलेबल नहीं है, बट ये आपकी प्रोटीन की जो कमी है, फर्स्ट क्लास प्रोटीन कंज्यूम करने के बाद भी थोड़ा बहुत कमी पड़ रही है प्रोटीन की, उसको कंप्लीट करने के लिए आप ये प्रोटीन का यूज कर सकते हो। तो सातवां हमारा सेवेंथ जो सोर्स है वो है दालें, मसूर दाल, तुअर दाल, उर, उड़द की दाल हो सकती है या फिर चना दाल हो सकती है। ये दालें, जितने भी दालें हैं आपके घर में अवेलेबल, इजीली अवेलेबल होते हैं, तो इसको आप यूज़ कर सकते हो। इसमें हंड्रेड ग्राम अगर आप इसको कंज्यूम कर रहे हो तो लगभग आपको 22 से 24 ग्राम तक प्रोटीन मिलेगा। बट ये सेकेंड क्लास प्रोटीन है, आपका <clears throat> रिक्वायरमेंट कंप्लीट करने के लिए हेल्प मिलेगी। आप इसके ऊपर डिपेंड मत रहो। ओके, सो ये भी एक सोर्स है आप वेजिटेरियन लोगों को जो आपको प्रोटीन रिक्वायरमेंट कंप्लीट करने में हेल्प करेगा। ओके, एट्थ, आठवां जो सोर्स है वो है लेग्यूम्स, जो आपके घर में अवेलेबल होते हैं, green peas, white peas, black peas, या फिर चना हो गया, then soybean भी लेग्यूम्स में ही आता है, but soybean first class protein का सोर्स है, इसके लिए मैंने उसको अलग से आपको बताया था। या फिर मट, मटकी हो गया, किडनी बीन्स हो गया, ब्लैक आई बीन्स हो गया, ये सारे लेग्यूम्स जो है वो आपके घर में इजीली अवेलेबल होते हैं और इसमें भी अच्छा खासा प्रोटीन आपको मिल जाता है, बट ये सेकेंड क्लास प्रोटीन है अगेन। सो इसको अगर आप 100 ग्राम तक कंज्यूम कर रहे हो तो आपको सेम 22 से 24 ग्राम तक आपको प्रोटीन मिल जाएगा, जो आपकी डेली रिक्वायरमेंट कंप्लीट करने के लिए हेल्प कर सकता है। तो इसको भी आप अपने डाइट में, लंच में, डिनर में या फिर स्नैक्स में आप यूज कर सकते हो। ओके, नाइन्थ जो सोर्स है प्रोटीन का वो है नट्स एंड सीड्स। अब इसमें बादाम, walnut, groundnut, cashew, chia seeds, pumpkin seeds, safflower seeds, sunflower seeds, तो इसमें भी प्रोटीन अच्छे खासे क्वांटिटी में अवेलेबल होता है। बट ये जो मैंने अभी नट्स एंड सीड्स के एग्जांपल दिए, ये सारे के सारे मेजरली सोर्स है फैट्स के, तो इसमें फैट भी अच्छा खासा है बट प्रोटीन भी है, सेकेंड क्लास प्रोटीन है। इसको भी आप यूज कर सकते हो प्रोटीन रिक्वायरमेंट कंप्लीट करने के लिए, बट इसको लिमिट में खाना पड़ेगा, क्योंकि अगर उसको आप ओवर खा रहे हो, लिमिट से ज़्यादा खा रहे हो, तो आपके बॉडी में उतना फैट भी जाने वाला है, तो ये भी आपको याद रखना पड़ेगा। ओके, सो इसको अगर आप 100 ग्राम्स तक कंज्यूम कर रहे हो नट्स एंड सीड्स को, तो आपको मिलेगा 22 से 25 ग्राम तक प्रोटीन। ओके, सो इसको भी आप यूज़ करो। और इसमें जो फैट है वो अच्छा फैट है वो आप, बट इसको लिमिट में खाना पड़ेगा, क्योंकि आपको पता है कि एक ग्राम फैट में नाइन कैलोरीज होता है, इसके लिए आपको ये इसको कम कंज्यूम करना पड़ेगा डाइट में। ओके, एंड लास्ट सोर्स जो है प्रोटीन का वो है पीनट बटर, जो ग्राउंड नट से बनता है बटर, वो भी एक प्रोटीन का अच्छा सोर्स है। इसमें फैट भी, मेजरली ये फैट का सोर्स है पीनट बटर, बट इसमें प्रोटीन भी अच्छा खासा अवेलेबल है। अगर आप 100 ग्राम कंज्यूम कर रहे हो पीनट बटर तो आपको 25 ग्राम तक प्रोटीन मिलेगा, या फिर आप टू टेबल स्पून यूज़ कर रहे हो तो आपको सात साढ़े सात ग्राम के आसपास प्रोटीन मिल जाएगा। सेकेंड क्लास प्रोटीन है इसमें। सो इसको अगर आपको यूज़ करना है तो आप स्नैक्स में, प्री वर्कआउट डिनर में भी यूज़ कर सकते हो। सो, ये थे हमारे टॉप टेन प्रोटीन के सोर्सेस vegetarians को, क्योंकि vegetarians को बहुत सफ़र करना पड़ता है प्रोटीन रिक्वायरमेंट कंप्लीट करने के लिए। सो, इसको आप यूज़ कर सकते हो अपने डाइट में। बट ट्राई करना, यहाँ पे अगेन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपको मैक्सिमम ट्राई करना है हमारे डाइट में कि फर्स्ट क्लास प्रोटीन ज़्यादा कंज्यूम करने के लिए। फर्स्ट क्लास प्रोटीन कंज्यूम करने के बाद भी अगर आप कंप्लीट नहीं कर पा रहे हो, फुलफिल नहीं कर पा रहे हो रिक्वायरमेंट हमारे बॉडी की, तो उस वक्त जो थोड़ा बहुत कमी हो रही है आपके प्रोटीन की, वो आप सेकंड क्लास प्रोटीन से कंप्लीट कर सकते हो, क्योंकि फर्स्ट क्लास प्रोटीन ही आपके बॉडी की मसल की हंड्रेड परसेंट रिकवरी करेगा। ओके, सो जिनको अच्छे खासे मसल्स बढ़ाने हैं, जिनको अच्छा खासा ट्रांसफॉर्म करना है आपके बॉडी को, तो ये दस सोर्सेस को आप यूज़ कर सकते हो अगर आप वेजिटेरियन हो तो। सो वीडियो अगर पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को comment, शेयर और लाइक ज़रूर करना। Thank you.